भगवान बुद्ध के पवित्र धरती पे व्यापारियों ने निर्णय लिया कि आज बोधगया बंद रहेगा। नौजवानों को नौकरी देना अगर जंगल राज कहलाएगा तो मुझे स्वीकार है कि भाई जब आपको लोकसभा लड़ने की बारी होती है तो आप नीतीश जी के साथ चले जाते हैं, और विधानसभा की बारी होती है तो दलितों को अकेले लड़ने की प्रेरणा देते हैं।
नहीं सर। नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, जन विश्वास यात्रा पर हैं तेजस्वी यादव और लगातार हम पल पल की तमाम तस्वीरें आप तक पहुंचा रहे हैं। इस वक्त हम गया में हैं और हमारे साथ बातचीत करने के लिए kumar sarvjeet हैं। देखिए, लगातार क्षेत्र में सक्रिय भी रहते हैं, मगर जन विश्वास यात्रा में गया में क्या लोगों का हुजूम उमड़ेगा तेजस्वी यादव को सुनने के लिए? क्या अपडेट है सर, तैयारी क्या है, लोग आएंगे, भीड़ उमड़ेगा?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि बिहार के युवाओं में
हम्म
एक ये बैठ गया कि बिहार का उद्धार अगर कोई कर सकता है तो नौजवान ही कर सकता है, और हर हालत में तेजस्वी जी के हाथ में बागडोर जाएगी, बिहार के नौजवानों का उत्थान होगा।
हम्म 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 हम्म
और सबसे बड़ी बात है कि मैं जो देख रहा हूं कि सिर्फ अखबार और चैनल के माध्यम से जो न्यूज़ जा रही है कि बिहार में उनकी यात्रा चल रही है, जन सुनवाई यात्रा, उस पे आ, मुझे लगता है कि किसी को आग्रह करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ रही है।
हम्म अच्छा।
और लोगों के मन में इस तरह से उबाल है।
हाँ।
और सबसे बड़ी बात है कि जो मैं फिजा देख रहा हूँ उसमें सभी जाति धर्मों के लोग हैं।
हम्म
आज मैं जिस भगवान बुद्ध की पवित्र धरती पे हूँ, भगवान बुद्ध के पवित्र धरती पे व्यापारियों ने निर्णय लिया कि आज बोधगया बंद रहेगा,
बोध गया बंद रहेगा,
पूरी की पूरी बोधगया बंद रहेगी।
हम्म
और जितने फुटपाथी दुकानदार हैं, व्यापारी हैं, सभी लोग जो है आज इस जुलूस में शामिल होने वाले हैं।
ये आप लोग ने बंद करवा दिया। देखिए, राजद पहले से इन चीजों में, राजद का नाम रहा है कि भाई बहुत हुड़दंग करते हैं।
बहुत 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 अच्छा प्रश्न आपने किया।
हाँ,
अगर कोई किसान का बेटा अगर कलेक्टर हो जाए तो आप क्या कहेंगे उसको कि तुम्हारा बेटा जो है कलेक्टर कैसे हो गया? ये तो नहीं ना कह सकते हैं आप।
बिल्कुल नहीं।
तो ये आरोप लगाना, और एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि जब जब कोई गरीबों की बात करता है इस देश में तो उसको जंगल राज की ही उपाधि दी जाती है।
हाँ। हम्म
जब जब नौजवानों की उत्थान की बात करते हैं लोग तो जंगल राज का ही, क्योंकि और कुछ है नहीं आपके पास बोलने के लिए।
हम्म हम्म हम्म
और अगर आपके पास कुछ रहता मुद्दा तब न बोलिएगा।
हम्म।
एक ही बात, घिसा पिटा जंगल राज। तो सत्रह महीने में अगर पाँच लाख लोगों को नौकरी दिया, अगर ये जंगल राज है तो मुझे स्वीकार है।
हम्म। हम्म।
नौजवानों को नौकरी देना अगर जंगल राज कहलाएगा तो मुझे स्वीकार है।
नहीं, सदन के अंदर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा ना कि आप लोग मुर्दाबाद करते रह जाइएगा, जीरो पे आउट होना है, एक भी सीट नहीं आएगा, यही सब में आप लोग रहिएगा।
कि शाह देखिए माननीय माननीय मुख्यमंत्री बहुत ही सम्मानित व्यक्ति हैं और मुझे दुख इस बात का होता है कि जो लोकतंत्र का मंदिर है ना, वहाँ पे जनता के सामने सच बोलने के लिए वो मंदिर का निर्माण हुआ।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
लेकिन मैं लगातार देखता हूँ कि बिहार के मुखिया ही लगातार सदन में झूठ बोल बोल के बोल बोल के और देश के और बिहार के नौजवानों को झूठ बोलने की जो है खजाना मुहैया कराते हैं।
हम्म।
सदन के अंदर ये कहना मर जाएंगे, तुम्हारे साथ नहीं हटेंगे, हर एक एक साल में अगर इस तरह का और लोकतंत्र के मंदिर में कहिएगा तो देश का नौजवान और बिहार का नौजवान क्या समझेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपकी उम्र हो गई, आपने अगर बिहार के लिए अच्छा काम किया है तो प्रतिष्ठा भी बचाना आपकी जिम्मेवारी है।
हम्म।
सदन में झूठ बोलने के लिए है।
हम्म।
सदन की जो मंदिर है, जिसको हम लोग मंदिर बोलते हैं लोकतंत्र का, उसमें झूठ बोला जाएगा, असत्य का प्रयोग होगा वहाँ पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं जानता हूँ कि अभी जो लोकसभा का चुनाव है इसमें और आने वाला 2025 में बिहार का नौजवान तेजस्वी जी के साथ खड़ा रहे।
अच्छा, आप लोग सत्रह महीने की बात कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं तेजस्वी यादव के विभाग, जिस विभाग को तेजस्वी यादव ने संभाला, उसका फाइल खुल चुका है। बीजेपी के नेता और डिप्टी सीएम भी कह रहे हैं कि भाई गड़बड़ियां पाई जा रही हैं, बहुत जल्द खुलासा होगा।
पूरे बिहार, सिर्फ बिहार में नहीं, पूरे देश में ये फाइल खोल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हेमंत सोरेन हो, केजरीवाल हो, जहाँ भी अभी देखिए उन्हीं के दल का जो गवर्नर थे बेचारे, उनकी भी फाइल खुल गई।
हम्म। हम्म।
तो मैं न्यूज़ में ही विश्लेषण में देखते रहता हूँ कि देश की यह स्थिति जो है पहली बार भाजपा में जो है इस तरह की जो प्रचलन लाई गई। फाइल खोलिएगा, आप ये बता दीजिए कि किसी मंत्री को अपने से कोई ऑर्डर देने की शक्ति है क्या?
हम्म।
प्रधान सचिव फाइल भेजते हैं, हम लोग उसमें सिग्नेचरी हैं, तो हमारा हमको क्यों दोष दे रहे हैं?
हम्म।
अगर कुछ गड़बड़ है तो जांच करिए, और यह भी जांच करिए कि अधिकारियों ने वो फाइल भेजा क्यों
हम्म।
और कैबिनेट में वो फाइल गया क्यों।
हम्म।
तो मुख्यमंत्री दोषी हैं कि मंत्री दोषी हैं? कैबिनेट में फाइल आएगी, कैबिनेट से न होके आता है, तो दोषी मुख्यमंत्री हैं कि तेजस्वी जी?
हम्म। हम्म।
वो स्वतंत्र हैं, जहाँ चाहें जैसे चाहे वो कर सकते हैं। हम लोग बिहार के नौजवानों के लिए मर मिटेंगे, सभी जाति धर्मों के लिए हम लोग काम करेंगे, जिनको जो कहते रहना अपना कहते रहें।
एक आखिरी सवाल, तेजस्वी यादव भी जनविश्वास यात्रा पर हैं और Chirag Paswan Bihar first Bihari first, दो युवा चेहरे हैं, क्या एक साथ आना चाहिए? क्योंकि आप लोग लोकतंत्र बचाने की बात करते हैं, देश बचाने की बात करते हैं।
देखिए, बहुत ही आदर्श हैं हमारे लिए स्वर्गीय रामविलास पासवान जी।
जी।
रामविलास पासवान जी का अगर इतिहास के पन्ने उल्टेंगे, उन्होंने अपनी राजनीतिक जीवन की शुरुआत और अंत आजीवन उन्होंने सदन के अंदर, मतलब लोकसभा के अंदर ये कहा कि आरएसएस को आतंकवादी घोषित करना चाहिए। लगातार एक ऐसा स्टेटमेंट बता दीजिए जो उन्होंने भाजपा और आरएसएस के प्रति उनके पिता ने कभी इस तरह का कहा होगा कि ये अच्छा है। आजीवन उन्होंने कहा कि आरएसएस आतंकवादी है, देश में जाति धर्मों की लड़ाई लड़ाता है। तो अगर उनके नक्शे कदम पे चिराग जी को निश्चित तौर पे चलना चाहिए था। आप बताइए, जब जब वो लोकसभा लड़ते हैं नीतीश जी के साथ चले जाते हैं, और पासवानों का एक अधिकारी से लेके बेचारा एक गरीब टोला सेवक विकास मित्र की नौकरी हुई, दलित महादलित को बांटा गया, पासवान नौकरी से वंचित हो गए, यह कलंक तो चिराग के ऊपर लगना चाहिए। पासवान का अगर नौकरी में दिक्कत हो रही है, अगर पोस्टिंग में दिक्कत हुई तो दोषी कौन है? चिराग जी दोषी है। तो ये सवाल तो बिहार के पासवान पूछेगा कि भाई जब आपको लोकसभा लड़ने की बारी होती है तो आप नीतीश जी के साथ चले जाते हैं, और विधानसभा की बारी होती है तो दलितों को अकेले लड़ने की प्रेरणा देते हैं। तो जनता है ना, सब समझती है।
तो आपने सुना, जनता है, सब समझती है। गया की भी तस्वीरें हम लगातार अपडेट करते रहेंगे। कितना हुजूम उमड़ा, क्या संख्या रही और तेजस्वी यादव ने क्या कुछ कहा। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।